दोस्तो आज हम जानेंगे transmission line के एक ऐसे important component के बारे में जिसके बारे में शायद ही आपको पता हो एक ऐसा component एक ऐसा part हमारे transmission line का जिसको अगर transmission line पर नहीं लगाया जाए तो हम सभी को एक huge loss एक भारी नुकसान देखने को मिल सकता है तो क्या होता है ये इसे transmission line पर क्यों और कैसे लगाते हैं इसको अगर line पर नहीं लगाया तो क्या होगा चलिए आज की इस छोटी सी वीडियो में जान लेते हैं दोस्तो इसका नाम होता है area marker ball अब ये जो balls हैं आपको हर transmission lines पर देखने को नहीं मिलेंगी ये में लिए आपको हिली स्टेशन के पास की transmission line, river crossing के पास की transmission line या कहीं की runway के पास की transmission line या जहाँ पर भी आपका weather conditions बेकार रहती हैं जहाँ पर भी आपके मौसम खराब रहता है उधर जो transmission lines लगाई गई हैं उनकी wires पर आपको जो ball हैं वो लगी हुई दिखेंगी basically area marker ball का का काम होता है visibility provide कराना ताकि कोई भी airplane, कोई भी helicopter इन wires के touch में ना आपाई यही balls हमारे pilot को alert कर देती है कि आगे transmission line है जिसकी वजहां से एक बड़ा accident होने से बच जाता है area marker ball का दूसरा नाम visibility ball भी होता है क्योंकि इसका काम ही visibility provide कराना है ताकि जो भी हमारा pilot है उसे पता रहे कि आगे कोई transmission line है अब जो भी आपकी visibility balls होती है यह mainly आपको तीन color में दिखेंगी red, yellow और white और यह सभी ball एक normal plastic से बनाए जाती है अगर इनके size की बात करें तो इसका size 36 inch तक हो सकता है आप समझ सकते हैं कि कितने size में बड़ी होती है यह aerial marker ball अगर इनका connection करा जाता है तो guys आपके transmission line को पहले shutdown लिया जाता है आपको जो substation है वहाँ से line का current है पहले उसे zero करा जाता है फिर आपके helicopter के use से जो भी आपका worker है व आपके transmission lines पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जल्द ही आपको एक और वीडियो देखने को मिलेगी जिसमें कि मैं आपको live दिखाऊंगा transmission lines पर लगी हुई area marker balls यहां पर एक Noida to Agra एक expressway है उस expressway पर जो transmission lines गई है वहाँ पर भी जो है area marker ball को लगाया गया है तो जब भी म आपको प्रोइड कराता हूँ तो उसकी recording करके आपको प्रोइड कराता हूँ ताकि आप देख सकें कि कैसे जो है area marker ball लगाई गई है किस color की लगाई गई है किस किस wire पर लगाई गई है और क्या condition रही है जिसकी वज़े से हमें इस tower पर area marker ball को लगाने की ज़रूत पड़ी है तो I hope guys video knowledgeable लगी होगी ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं अपनी electrical knowledge को enhance करना चाहते हैं तो आप हमसे जूट सकते हैं मिलते हैं next video में till then thank you